हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Be Topper में। दोस्तों, आप लोग जानते हैं कि 12 जनवरी को आपका पेपर है नलकूप चालक का, और हम डेली 10 बजे सुबह ट्रेड का लाइव क्लास कराते हैं, टेस्ट पेपर, और पेपर 2-3 दिन बचे हैं, इसलिए मैं 50 Most Important MCQ लेकर आया हूं। तो आप सभी को इसका उत्तर करते रहना है और जो क्वेश्चन आपको याद ना हो वो याद भी कर लेना है। काफ़ी अच्छा टेस्ट पेपर आज मैं चूज कर लेकर आया हूं, तो आप सभी लोग तैयार हो जाइए और वीडियो को शेयर कर दीजिए और लोग भी जुड़ जाएं। और वीडियो अगर पसंद आए दोस्तों तो आप लोग लाइक करना मत भूलिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 203 है, हीलियम का उबालने का तापमान कितना होता है? फटाफट आप सभी लोग इसका राइट आंसर कमेंट करिए। क्वेश्चन नंबर 203 का कमेंट करते रहिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 203 का राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन ए सही है, चार सौ बावन डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। क्योंकि आप यहाँ हीलियम का उबालने का तापमान आप लोग याद कर लीजिए, काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज़्यादातर पूछे जाते हैं एग्जाम में। चलिए 204 नंबर क्वेश्चन, ऑक्सीजन सिलेंडर को रंग कैसा होता है? बताइए आप लोग ऑक्सीजन सिलेंडर का रंग कैसा होता है। फटाफट क्वेश्चन नंबर 205 का आप लोग राइट आंसर कमेंट करते रहिए दोस्तों, कमेंट करते रहिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 204 का आप लोग राइट आंसर, क्वेश्चन नंबर 204 का राइट आंसर ऑप्शन डी सही है दोस्तों, काला होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 205 की ओर चलते हैं। ऑक्सीजन सिलेंडर की चूड़ियाँ किस हाथ की होती है? चलिए आप लोग क्वेश्चन नंबर 205 का राइट आंसर कमेंट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 205 का दोस्तों आप लोग जल्दी थोड़ा कमेंट किया करें फटाफट। चलिए आप लोग 205 का राइट आंसर कमेंट करते रहिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 205 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, दाएं हाथ। चलिए क्वेश्चन नंबर 206 की ओर चलते हैं। एसिटिलीन सिलेंडर का रंग कैसा होता है आप लोग बताइए फटाफट। आप लोग क्वेश्चन नंबर 206 का राइट आंसर कमेंट करिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 206 का राइट आंसर ऑप्शन डी सही है, काला। चलिए क्वेश्चन नंबर 207 की ओर चलते हैं। एसिटिलीन सिलेंडर की चूड़ियाँ किस हाथ की होती है? चलिए बताइए आप लोग फटाफट क्वेश्चन नंबर 207 का राइट आंसर कमेंट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 207 का राइट आंसर ऑप्शन बी सही है, बाएं हाथ। चलिए क्वेश्चन नंबर 208 की ओर चलते हैं। हाई प्रेशर गेज कितने किलोग्राम प्रति वर्ग किलो सेंटीमीटर तक प्रेशर पड़ सकती है? चलिए आप लोग फटाफट क्वेश्चन नंबर 208 का राइट आंसर कमेंट करते रहिए। चलिए आप लोग करते रहिए कमेंट। क्वेश्चन नंबर 208 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, 300। चलिए क्वेश्चन नंबर 209 है, लो प्रेशर गेज कितने किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर तक प्रेशर बढ़ा सकती है? चलिए आप लोग फटाफट क्वेश्चन नंबर 209 का राइट आंसर करते रहिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 209 का राइट आंसर ऑप्शन डी सही है, 50। चलिए क्वेश्चन नंबर 210 है, कार्बन आर्क का पूर्ण रूप में से काम में लाने योग्य किसने बनाया? चलिए फटाफट आप लोग क्वेश्चन नंबर 210 का राइट आंसर करिए दोस्तों।
क्वेश्चन नंबर 210 अच्छा क्वेश्चन है, आप सभी को इसका उत्तर करना है, फटाफट करते रहिए दोस्तों कमेंट। क्वेश्चन नंबर 210 का राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन बी सही है, एम बी वारंड्रोज। क्वेश्चन नंबर 211 है, कोटेड इलेक्ट्रोड के उपयोग के संबंध में प्रयोग कब शुरू हुआ? चलिए फटाफट आप लोग क्वेश्चन नंबर 211 का राइट आंसर कमेंट करिए, किस सन में कोटेड कोटेड इलेक्ट्रोड का उपयोग हुआ? करते रहिए आप लोग कमेंट। क्वेश्चन नंबर 211 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, 1914 ईस्वी में। क्वेश्चन नंबर 212 है, डायनेमो की खोज कब हुई? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में काफ़ी बार पूछे भी जाते हैं, तो आप लोगों को 212 का राइट आंसर का कमेंट करना है। चलिए फटाफट क्वेश्चन नंबर 212 का आप लोग कमेंट करते रहिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 212 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, 18वीं शताब्दी में डायनेमो की खोज हुई। आप लोग इसे याद भी कर लीजिए जो लोग नहीं जानते हों। चलिए क्वेश्चन नंबर 213 की ओर चलते हैं। सोल्डरिंग ऑपरेशन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है आपको बताना है। चलिए इन्हीं तीन ऑप्शनों में आपको उत्तर करना है। चलिए फटाफट आप लोग क्वेश्चन नंबर 213 का राइट आंसर कमेंट करते रहिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 213 का आप लोग दोस्तों राइट आंसर कमेंट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 213 का राइट आंसर ऑप्शन बी सही है, बेस धातु को 650 डिग्री सेल्सियस पर गर्म किया जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 214 है, प्रोग्रेसिव ग्रोमिंग में शुरू का कोण 30 अंश होता है और इसे घटाया जाता है। चलिए आप लोग क्वेश्चन नंबर 214 का फटाफट राइट आंसर कमेंट करते रहिए। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, सभी को इसका उत्तर करना है। देखते हैं कितने लोगों का सही आता है। चलिए फटाफट आप लोग कमेंट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 214 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, 5 डिग्री से 10 डिग्री तक। चलिए क्वेश्चन नंबर 215 है, हॉरिजॉन्टल पोजीशन में जॉइंट को ब्लेड करने के लिए बॉटम सरफेस के साथ इलेक्ट्रोड को पकड़ने का कौन सा उपयुक्त कोण होता है? चलिए सभी को क्वेश्चन नंबर 215 का राइट आंसर उत्तर देना है। चलिए देखते हैं कितने लोगों का सही जाता है। करते रहिए आप लोग क्वेश्चन नंबर 215 का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 215 का राइट आंसर ऑप्शन सी सही है, 70 डिग्री से 80 डिग्री तक। चलिए क्वेश्चन नंबर 216 की ओर चलते हैं। टी फ्लैट ज्वाइंट की वेल्डिंग प्लेटों की पूर्व सेटिंग करने में निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य है? चलिए फटाफट आप लोग क्वेश्चन नंबर 216 का राइट आंसर कमेंट करिए दोस्तों। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, आप लोग सभी को उत्तर देना है। क्वेश्चन नंबर 216 का राइट आंसर ऑप्शन बी सही है, डिस्टॉर्शन का कंट्रोल करना। चलिए क्वेश्चन नंबर 217 है, धरती पर ऑक्सीजन की मात्रा भार के आधार पर कितने प्रतिशत है? चलिए बताइए आप लोग, ऑक्सीजन की मात्रा भार के आधार पर कितने प्रतिशत है? क्वेश्चन नंबर 217 का आप लोग राइट आंसर कमेंट करिए।
क्वेश्चन नंबर 217 का राइट आंसर ऑप्शन बी सही है, 50%। क्वेश्चन नंबर 218, औद्योगिक उपयोग के लिए ऑक्सीजन की तैयारी कब शुरू हुई? क्वेश्चन नंबर 218 का आप लोग राइट आंसर कमेंट करते रहिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 218 का राइट आंसर ऑप्शन बी सही है, अट्ठारह सौ पंचानवे ईस्वी। चलिए क्वेश्चन नंबर 219 की ओर चलते हैं। ऑक्सीजन कितने डिग्री पर तरल अवस्था में आती है? सभी को इसका उत्तर देना, काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में मैं इसे रख रहा हूँ। आप सभी लोग इसका फटाफट राइट आंसर कमेंट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 219 का करिए आप लोग, थोड़ा फास्ट आप लोग कमेंट करिए। चलिए करते रहिए, सभी लोग करिए। सब लोग उत्तर देते नहीं, आप लोग ज़्यादा लोग राइट रहते हैं लेकिन उत्तर की ओर 15-20 लोग देते हैं, इसलिए सभी लोग करें। क्वेश्चन नंबर 219 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, 118.8 डिग्री सेल्सियस तापक्रम पर लगभग 51 किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर पर। चलिए क्वेश्चन नंबर 220 की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से किस इलेक्ट्रोड का प्रयोग कॉपर की फ्यूजन वेल्डिंग के लिए किया जाता है? चलिए फटाफट आप लोग क्वेश्चन नंबर 220 का राइट आंसर करिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 220 का राइट आंसर ऑप्शन सी सही है, D oxide copper electrode. Question number 221 है, यदि टॉप की एज पर अधिक फ्लेम दिया जाता है तो लैप जॉइंट में निम्नलिखित में से कौन सा दोष आ सकता है? चलिए आप लोग फटाफट क्वेश्चन नंबर 221 का राइट आंसर कमेंट करिए। क्वेश्चन नंबर 221 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, प्लेट का एज पिघल जाना। चलिए क्वेश्चन नंबर 222 है, स्पॉट गोजिंग में जब प्री हीट किया हुआ स्पॉट लाल गर्म होता है तो शुरू का कोण 20 डिग्री से 40 डिग्री होता है। गोचिंग टॉर्च के इस कोण को घटाया जा सक जाता है। चलिए आप लोग फटाफट क्वेश्चन नंबर 222 का आप लोग राइट आंसर कमेंट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 222 का राइट आंसर ऑप्शन बी से 5 डिग्री से 10 डिग्री तक। चलिए क्वेश्चन नंबर 223 की ओर चलते हैं। नमी के प्रभावित एक इलेक्ट्रोड को एक निश्चित तापमान पर एक घंटे के लिए गर्म करना चाहिए, यह तापमान होता है। चलिए आप लोग दोस्तों क्वेश्चन नंबर 223 का राइट आंसर कमेंट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 223 का राइट आंसर ऑप्शन सी सही है, 110 डिग्री से 150 डिग्री तक। चलिए क्वेश्चन नंबर 224 की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से किस धातु का उच्चतम गलांक होता है? चलिए फटाफट आप लोग बताते रहिए। क्वेश्चन नंबर 224 का राइट आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर 224 का राइट आंसर ऑप्शन डी सही है, टंगस्टन। चलिए क्वेश्चन नंबर 225 की ओर चलते हैं। ऑक्सी एसिटिलीन ज्वाला किस काम आती है? चलिए आप लोग फटाफट क्वेश्चन नंबर 225 का राइट आंसर दीजिए। ऑक्सी एसिटिलीन ज्वाला किस काम आती है आपको बताना है।
चलिए देखते हैं कितने लोगों का सही जाता है। क्वेश्चन नंबर 225 का आप लोग राइट आंसर कमेंट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 225 का राइट आंसर ऑप्शन बी सही है, वेल्डिंग के लिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 226 की ओर चलते हैं। एसिटिलीन सिलेंडर में गैस का दबाव कितना किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर होता है? चलिए फटाफट आप लोग क्वेश्चन नंबर 226 का राइट आंसर करते रहिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 226 का राइट आंसर ऑप्शन डी सही है, 15। चलिए आप लोग क्वेश्चन नंबर 227 देखिए, क्या हाइड्रोजन ज्वलनशील गैस है? चलिए बताइए हाँ या नहीं या कभी कदार। क्या हाइड्रोजन ज्वलनशील गैस है? सभी को उत्तर करना है इसका। आप लोग 227 का राइट आंसर कमेंट करते रहिए। चलिए हाँ, ज़्यादातर लोगों का क्वेश्चन आंसर सही आ रहा है। चलिए आप लोग करते रहिए, सभी लोग करिए। क्वेश्चन नंबर 227 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, हाँ। क्वेश्चन नंबर 228 है, रिटार्ड गैस तेल को रिटार्ड में कितने तापमान पर गर्म करने से प्राप्त होती है? चलिए फटाफट आप लोग क्वेश्चन नंबर 228 का राइट आंसर कमेंट करिए दोस्तों। करते रहिए आप लोग। क्वेश्चन नंबर 228 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, 720 से 740 डिग्री सेल्सियस। चलिए क्वेश्चन नंबर 229 है, 1 किलोग्राम फ्यूल ऑयल से कितने घन मीटर रिटार्ड गैस बनती है? चलिए आप लोग बताइए क्वेश्चन नंबर 229 का राइट आंसर आप लोग कमेंट करते रहिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 229 का राइट आंसर, क्वेश्चन नंबर 229 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, 0.35 से 0.4। चलिए क्वेश्चन नंबर 230 है, वायु में आर्गन कितनी होती है आप लोगों को बताना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, सभी को उत्तर देना है, फिर भी तभी मैं आगे बढ़ूंगा, पहले मैं सभी का उत्तर देखूंगा। चलिए सभी लोग करिए फटाफट, आप सभी को कमेंट करना है। चलिए करते रहिए आप लोग कमेंट। क्वेश्चन नंबर 230 का कमेंट करते रहिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 230 का, क्वेश्चन नंबर 230 का राइट आंसर ऑप्शन सी सही है, भार का 1.3% होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 231 है, बेस धातु के साथ बीट की खराब फ्यूजन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा टेस्ट अधिक बचत वाला होता है? चलिए आपको 231 का इन्हीं दो में राइट आंसर कमेंट करना है, सभी का सही जाना चाहिए। जब दो ऑप्शन आपको मिले हैं तब तो सही करिए आप लोग फटाफट। क्वेश्चन नंबर 231 का आप लोग राइट आंसर कमेंट करते रहिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 231 का राइट आंसर ऑप्शन बी सही है, बहुत छोटी आर्क। चलिए क्वेश्चन नंबर 232 है, माइल्ड स्टील पर वेल्ड किए हुए ज्वाइंट पर सरफेस क्रैक को चेक करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा टेस्ट अधिक बचत वाला होता है? फटाफट आप लोग क्वेश्चन नंबर 232 का राइट आंसर कमेंट करते रहिए दोस्तों। देखते हैं कितने लोगों का सही जाता है। फटाफट आप लोग क्वेश्चन नंबर 232 का राइट आंसर कमेंट करिए दोस्तों।
क्वेश्चन नंबर 232 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, दृष्टि निरीक्षण टेस्ट। चलिए क्वेश्चन नंबर 233 है, वेल्डिंग की अपहिल विधि का प्रयोग करते हुए माइल्ड स्टील पाइप की वेल्डिंग करने के लिए पाइप की न्यूनतम थिकनेस होनी चाहिए। चलिए आप लोग कमेंट करिए क्वेश्चन नंबर 233 का राइट आंसर आप लोग करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 233 का राइट आंसर ऑप्शन डी सही है दोस्तों, 5 मिमी। चलिए क्वेश्चन नंबर 234 की ओर चलते हैं। हैवी कोटेड इलेक्ट्रोड प्राय उपयुक्त होता है, आप लोग बताइए। हैवी कोटेड इलेक्ट्रोड प्राय उपयुक्त होता है। क्वेश्चन नंबर 234 का आप सभी लोगों को उत्तर करना है। फटाफट आप लोग क्वेश्चन नंबर 234 का राइट आंसर करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 234 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, फ्लैट पोजीशन में वेल्डिंग के लिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 235 की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से किस धातु में उच्चतम थर्मल कंडक्टिविटी होती है? चलिए फटाफट आप लोग क्वेश्चन नंबर 235 का राइट आंसर कमेंट करते रहिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 235 का राइट आंसर ऑप्शन सी सही है, कॉपर। चलिए क्वेश्चन नंबर 236 है, एक टी फ्लेयर वेल्ड पर निक ब्रेक टेस्ट द्वारा निम्नलिखित में से किस दोष का खोजा जा सकता है? चलिए आप लोग क्वेश्चन नंबर 236 का राइट आंसर कमेंट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 236 का राइट आंसर ऑप्शन बी सही है, फ्यूजन की कमी। चलिए क्वेश्चन नंबर 237 की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा उपयुक्त तापमान है जिस पर कास्ट आयरन की बेस धातु को प्री हीट किया जाता है? चलिए फटाफट आप लोग इसका राइट आंसर कमेंट करते रहिए। काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी लोगों का पूछना है, क्योंकि आपके सिलेबस में तापमान है और तापमान से अगर कोई सवाल क्वेश्चन पूछा जाते तो ऐसे पूछे क्वेश्चन जा सकते हैं। चलिए मैं इसे मोस्ट इंपॉर्टेंट कर दे रहा हूँ, आप सभी को इसका उत्तर करना है। फटाफट आप लोग क्वेश्चन नंबर 237 का राइट आंसर कमेंट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 237 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, 300 डिग्री सेल्सियस। चलिए क्वेश्चन नंबर 238 है, कार्बन आर्क द्वारा निम्नलिखित में से किन धातुओं को वेल्ड किया जाता है? फटाफट आप लोग क्वेश्चन नंबर 238 का राइट आंसर कमेंट करते रहिए दोस्तों, सभी को उत्तर देना है। चलिए क्वेश्चन नंबर 238 का सभी लोग करिए। क्वेश्चन नंबर 238 का राइट आंसर ऑप्शन डी सही है, उपयुक्त सभी कॉस्ट आयरन, तांबा, एल्युमिनियम सब है। चलिए क्वेश्चन नंबर 239 में चलते हैं। पानी में ऑक्सीजन की मात्रा भार के आधार पर कितने प्रतिशत है? फटाफट आप लोग क्वेश्चन नंबर 239 का राइट आंसर कमेंट करिए। पानी में ऑक्सीजन की मात्रा भार के आधार पर कितने प्रतिशत है? अभी एक पृथ्वी पर आया, भार के आधार पर आया था, अब पानी में ऑक्सीजन की मात्रा में बताना है। चलिए करते रहिए आप लोग कमेंट। क्वेश्चन नंबर 239 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, 90% है। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 240 की ओर। इस प्रकार की इलेक्ट्रोड शीघ्रता से नमी की ग्रहण कर लेती है, आप लोग बताइए। क्वेश्चन नंबर 240 का राइट आंसर करते रहिए दोस्तों।
क्वेश्चन नंबर 240 का राइट आंसर ऑप्शन सी सही है, basic coated electrode. Question number 241 है, इलेक्ट्रोडों का उत्पादन दो स्टैंडर्ड लंबाइयों में किया जाता है जो कि है। चलिए आप लोग बताइए क्वेश्चन नंबर 241 का फटाफट से राइट आंसर कमेंट करते रहिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 241 का राइट आंसर ऑप्शन बी सही है, 350 मिलीमीटर से 450 मिलीमीटर तक। चलिए क्वेश्चन नंबर 242 की ओर चल रहे हैं। लोहा काटने वाली आरी का ब्लेड कितना लंबा होना चाहिए? चलिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट मैं कर रहा हूँ, सभी लोग इसका उत्तर वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट कर दे रहा हूँ, सभी को इसका उत्तर करना है। चलिए फटाफट आप लोग क्वेश्चन नंबर 242 का राइट आंसर कमेंट करिए। लोहा काटने वाली आरी का ब्लेड कितना लंबा होना चाहिए? फटाफट आप लोग कमेंट करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 242 का सभी का उत्तर सही जाना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 242 का राइट आंसर 6 से 12 है। चलिए क्वेश्चन नंबर 243 की ओर चलते हैं। लोहा काटने वाली आरी की 1 इंच लंबाई में कितने दांत होते हैं? ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए सभी को बताना है इसका राइट आंसर, फटाफट आप लोग कमेंट करते रहिए दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 243, लोहा काटने वाली आरी की 1 इंच में कितनी दांत होते हैं? चलिए बताइए आप लोग फटाफट क्वेश्चन नंबर 243 का राइट आंसर करिए। क्वेश्चन नंबर 243 का राइट आंसर ऑप्शन बी सही है, 10 से 15। चलिए क्वेश्चन नंबर 244 की ओर चलते हैं। निम्नलिखित में से कास्ट आयरन का कौन सा गुण उस पर वेल्डिंग करने को मुश्किल बनाता है? चलिए क्वेश्चन नंबर 244 का आप लोग राइट आंसर कमेंट करते रहिए। काफ़ी अच्छा टेस्ट पेपर है आज का, सभी को उत्तर देना है। क्वेश्चन नंबर 244 का राइट आंसर ऑप्शन सी सही है, हार्डनेस और ब्रिट ब्रिटलनेस। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 245 की ओर चलते हैं। गैस वेल्डिंग की विधि के द्वारा कॉपर की वेल्डिंग के लिए निम्नलिखित में से कौन सा प्री हीटिंग तापमान है? चलिए ये भी काफ़ी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सभी को क्वेश्चन नंबर 245 का उत्तर करना है। फटाफट आप लोग कमेंट करते रहिए, सभी लोग उत्तर करें। क्वेश्चन नंबर 245 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, 350 डिग्री सेल्सियस। चलिए क्वेश्चन नंबर 246 की ओर चलते हैं। दुर्घटना का मुख्य कारण क्या है? ये काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट, आप लोगों को मैंने इस पर एक चैप्टर करवाया था, सुझाव सुरक्षा, जो आपके सिलेबस में। चलिए देखते हैं कितने लोगों की तैयारी इस चैप्टर से। फटाफट आप लोग क्वेश्चन नंबर 246 का राइट आंसर कमेंट करिए। क्वेश्चन नंबर 246 का राइट आंसर करते रहिए। क्वेश्चन नंबर 246 का राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, लापरवाही का परिणाम है ये। चलिए क्वेश्चन नंबर 247 है, जोड़ने वाली वस्तुओं के आधार पर वेल्डिंग कौन कौन सी प्रकार की होती है? फटाफट आप लोग क्वेश्चन नंबर 247 का राइट आंसर कमेंट करते रहिए दोस्तों। और अगर वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ एक बार लाइक कर दीजिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 247 का राइट आंसर ऑप्शन सी सही है, ए व बी दोनों। क्वेश्चन नंबर 248 है, विद्युत चाप का तापक्रम कितना होता है? आपके सिलेबस में विद्युत मेंशन है, तो आप लोगों की तैयारी कितनी है? चलिए मैं इसे मोस्ट इंपॉर्टेंट में करता हूँ, देखता हूँ कितनी आप लोग तैयार हैं इस क्वेश्चन को करने के लिए। फटाफट आप लोग क्वेश्चन नंबर 248 का राइट आंसर करिए और सभी लोग उत्तर देंगे, उसी के बाद मैं बढ़ूंगा। करते रहिए आप लोग कमेंट।
काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर दो सौ अड़तालीस, दो सौ अड़तालीस का दोस्तों राइट आंसर ऑप्शन ए सही है, सैंतीस सौ डिग्री सेल्सियस से चार हज़ार सेल्सियस तक। जिनको ना याद हो वो याद कर लें, मोस्ट इंपॉर्टेंट में है ये। चलिए क्वेश्चन नंबर दो सौ उनचास से फोर्ज वेल्डिंग में तापक्रम कितना होता है। फटाफट आप लोग क्वेश्चन का राइट आंसर करिए। मैंने सारे चैप्टरों के लगभग में इसमें क्वेश्चन लाने की कोशिश की, तो फटाफट आप लोग क्वेश्चन नंबर दो सौ उनचास का राइट आंसर करते रहिए। क्वेश्चन नंबर दो सौ उनचास का राइट आंसर सभी को उत्तर देना है। क्वेश्चन नंबर दो सौ उनचास का राइट आंसर ऑप्शन सी सही है, बारह सौ डिग्री सेल्सियस। चलिए क्वेश्चन नंबर दो सौ पचास है, इस तथ्य का ज्ञान वैज्ञानिकों को कब हो चुका था कि ऑक्सीजन और एसिटिलीन गैसों को परस्पर मिलाकर जलाने से एक ऐसी ज्वाला उत्पन्न होती है जिसका तापक्रम इकतीस सौ चालीस डिग्री सेल्सियस है। चलिए मैं आपको ऑप्शन दिखाता हूँ, ये रहे ऑप्शन तक पहुंच जाता है। चलिए सन आप लोग बताइए फटाफट, क्वेश्चन नंबर दो सौ पचास का आप लोग कमेंट करिए दोस्तों। और आपको एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ देना है, बारह बजे मैथ की लाइव क्लास होगी, बस एक घंटे एक डेढ़ घंटे के बाद। तो आप लोग बारह बजे मैथ की क्लास में लाइव जरूर आइए, क्योंकि वहाँ पर आपका टेस्ट पेपर तो होगा ही होगा, साथ में बहुत अच्छे अच्छे ट्रिक बताए जाएंगे और आपको जो क्वेश्चन पूछा जाएगा अगर आप नहीं लगा पाए तो आपको पूर्ण रूप से उसे समझाकर तभी आगे बढ़ा जाता है, ये नहीं केवल ऑप्शन बताकर आगे बढ़ जाए। तो आप लोग बारह बजे की मैथ की क्लास में लाइव जरूर आएँ, क्योंकि बहुत अच्छा टेस्ट पेपर दो सितंबर को जो पेपर हुआ था उसी के अकॉर्डिंग लाया जा रहा है और बारह जनवरी को सेम उसी तरीके से आपको पेपर को देखने को मिलेगा। तो आप लोग बारह बजे मैथ में लाइव जरूर आइए। और आठ बजे आज रीजनिंग बहुत अच्छी हुई, जिसमें अवधारणा और काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन आयु संबंधित आए हैं। तो आठ बजे वाले रीजनिंग जिसने ना देखा वो हमारे चैनल पर विजिट कर कर देख सकते हैं, वहाँ पर आपको playlist में मिल जाएगी, वीडियोज में मिल जाएगी, रिसेंटली में मिल जाएगा। तो चलिए दो सौ पचास नंबर क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन बी सही है, अठारह सौ पंचानवे ईस्वी में। आप लोग बारह बजे लाइव जरूर आइए फ्रेंड, और वीडियो अगर पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा और हमें कमेंट सेक्शन में सजेस्ट भी करिएगा कि सर इस चैप्टर का कराइए या मिसलेनियस कराइए। वीडियो कैसा लगा आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मिलते हैं आप सभी लोग बारह बजे मैथ की क्लास में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।